Class 10 के Preparation की शुरुआत करने के लिए इससे बेहतर वीडियो आपको कहीं मिल ही नहीं सकता। नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ edu gatha में आप सबका स्वागत करता हूं। आज का वीडियो class 10th के बच्चों के लिए रहने वाला है, वो class 10th के बच्चे जो 2025 में अपना बोर्ड एग्जाम्स देने वाले हैं। अब मुझे यह भी पता है class 10th के बच्चों की जो क्लासेस है अपने Coaching में या फिर स्कूल्स में, उनकी शुरुआत हो चुकी है। और मुझे यह भी पता है अगले छह महीने के लिए class 10th के 90% ऑफ द बच्चे जो है वो सिंसियरली नहीं पढ़ने वाले, 10% बच्चे हैं जो सिंसियरली उनकी Preparation अभी से शुरुआत होगी। बट आज का वीडियो सारे बच्चों को बहुत ज्यादा मदद करने वाला है। एक और इंपॉर्टेंट चीज, इस वीडियो में जो 5 स्टेप strategy मैंने एक्सप्लेन किया है उसको ध्यान से सुनना, एनालाइज करना, उसके बाद जो भी आपका सजेशन हो या फिर जो भी आपका डाउट हो, नीचे comment section खुला है, कमेंट्स भर देना। अब इस Preparation के ROADMAP की शुरुआत करने से पहले हमें अपना Destination को डिसाइड करना पड़ेगा, कहाँ पे हमें पहुंचना है। और Destination हमारा बोर्ड एग्जाम्स 2025 नहीं रहने वाला है। बोर्ड एग्जाम्स 2025 में 95% स्कोर करना या फिर उससे भी ज़्यादा स्कोर करना is our Destination. एक बार Destination हमारे दिमाग में क्रिस्टल क्लियर हो जाता है ना, तो ROADMAP समझने के लिए बहुत आसान होने वाला है। अब इस Preparation के ROADMAP में 5 ऐसी चीजें हैं जिनको जानना बहुत जरूरी है। 5 ऐसी चीजें हैं जो Preparation को अफेक्ट कर सकती है। सबसे पहले चीज will be Coaching, जहां पर हम लोग ये जानेंगे कि class 10th में क्या Coaching जरूरी है, अगर है तो क्यों है, नहीं है तो क्यों नहीं है। सेकेंड चीज जिसके बारे में हमें जानना है that is timeline, यानी कि जो पूरा Preparation है वो कितने समय का रहने वाला है और उस समय को किस तरह से हमें यूज करना है, किस तरह से हमें यूटिलाइज करना है। थर्ड चीज will be BOOKS, जहां पे इस Preparation में कौन-कौन से BOOKS को हमें यूज करना है और क्यों हमें उस BOOKS को यूज करना है, ये हम लोग जानने वाले हैं। फोर्थ will be NOTES, जहां पे NOTES क्या हमें खुद से बनाने चाहिए, उसके बाद Preparation करना चाहिए या फिर रेडीमेड NOTES को उठा के Preparation करना चाहिए, ये सारी चीजें हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। And fifth and last factor will be revision, जो कि ये बताएगा इस पूरे Preparation में रिवीजन एक सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्यों रहने वाला है और मैं आपके लिए रिवीजन इस फैक्टर के अंडर क्या कर सकता हूं, हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे पहले फैक्टर की बात करें which is Coaching, तो जो क्वेश्चन अपने मन में उठ के आता है that is class 10th में Coaching जरूरी है या नहीं। class 10th में Coaching जरूरी है, यस और नो। अब देखो class 10 की शुरुआत तो हो चुकी है और अभी तक 80 टू 90% ऑफ द स्टूडेंट्स ने अपना एनरोलमेंट बड़ी ऐसी Coaching में कर लिया है, ऑफलाइन से Coaching में जो है वो कर लिया है, कर लिया है ना। और कुछ 5 से 10% बच्चे ऐसे भी है जो ये डिसाइड कर रहे हैं कि मैं ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से पढ़ूंगा, यूट्यूब हो गया या फिर किसी अदर ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से पढ़ूंगा, अपना टाइम सेव करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, अकॉर्डिंग टू मी मुझे क्या लगता है कि जो बच्चा अपने क्लास 9th में, अभी क्लास 9 से class 10th में आए, तो जो बच्चा अपने क्लास 9th में 80% स्कोर कर पाया है या फिर 80% से ज़्यादा स्कोर कर पाया है, उसको Coaching की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। वो BOOKS के मदद से और कुछ ऑनलाइन वीडियोस, यूट्यूब के वीडियोस से, गूगल की मदद से जो है वो पढ़ाई कर सकता है। Coaching को जाने आने का समय वो यूटिलाइज कर सकता है सेल्फ स्टडी में। अगर उसको ज़रूरत है तो वो होगी 2 सब्जेक्ट्स की, अगर उसको Coaching की ज़रूरत है तो उसकी मैथ्स और साइंस के लिए रहने वाली है। एंड टू बी स्पेसिफिक उसको मैथ्स में ही लगेगा, क्योंकि मैथ्स में अलग-अलग तरह के क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन जो है वो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म हमें एक्सप्लेन ढंग से नहीं कर सकता। इसलिए मैथमेटिक्स इस सब्जेक्ट के लिए आपको Coaching की जरूरत पड़ सकती है। बाकी के जितने भी सब्जेक्ट्स हो गए, साइंस हो गया, पॉलिटिकल साइंस हो गया, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, लैंग्वेजेस हो गया, ये सारे के सारे चीज़ें हम लोग घर में जो है वो books, internet, YouTube, other platform की मदद से पढ़ सकते हैं। अपना Coaching जाने आने का टाइम यहाँ पे सेव करके सेल्फ स्टडी कर सकते हैं। सेकंड फैक्टर की बात करें which is timeline, तो यहाँ पे हम लोग ये जानेंगे कि इस पूरे Preparation में टोटल समय हमारे पास कितना है और उसको यूज कैसे करना है। सबसे पहले ये जान लीजिए, अगर आप मई 2024 से भी अपना Preparation शुरू कर देते हो तो फरवरी 2025 तक आपके पास कुल मिला के 10 महीने यानी कि 10 मंथ्स का समय, 10 मंथ्स का टाइम अवेलेबल है। कुछ बच्चों के लिए बस 10 महीने हो सकते हैं, कुछ बच्चों के लिए 10 महीने हो सकते हैं। अब देखो, इस 10 महीने का समय आपको सही से यूटिलाइज करना है। What do you mean by सही से यूटिलाइज करना? इस दस मह-, इस 10 महीने में, सॉरी, इस 10 महीने में हर एक दिन आपको 2 घंटे का सेल्फ स्टडी करना ही करना है। 2 घंटे का सेल्फ स्टडी कंसिस्टेंटली करना ही करना है। आज आपका बर्थडे हो, आपका भाई का बर्थडे हो, बहन का बर्थडे हो, दोस्त का बर्थडे हो, किसी कलीग की शादी हो, किसी रिलेटिव की शादी हो, आप बीमार हो नहीं हो, कुछ भी हो, आपको 2 घंटे का सेल्फ स्टडी अगर कंसिस्टेंटली आप करते हो तो इस 10 महीने का सही उपयोग करके आपके टारगेट तक आप आसानी से पहुंच सकते हो। और वहीं पे अगर आप टाइम का सही से यूटिलाइजेशन नहीं करते हो तो लास्ट के 1-2 महीने में what you guys have to do is 7 से 8 घंटे का दिन का सेल्फ स्टडी आपको करना पड़ेगा to reach your target, to reach your destination. And this 7 to 8 hours of self study सारे बच्चों की बस की बात नहीं है, ठीक है। इसीलिए अभी से आपको 2-2 घंटा सेल्फ स्टडी करना बहुत आसान रहने वाला है। नेक्स्ट चीज हमें ये जानना है कि ये 10 महीने का Preparation जो है वो 2 स्टेजेस में डिवाइड होगा। सबसे पहला स्टेज will be मई 2024 से लेकर नवंबर 2024 तक। दूसरा stage of preparation will be from December 2024 से लेकर फरवरी 2025 तक। अब यहाँ पे पहले 7 महीने के लिए जो स्टेज 1 का Preparation है, ध्यान से सुनिएगा मैं क्या कर रहा हूं, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहले 7 महीने के लिए, 7 मंथ्स के लिए इस स्टेज 1 ऑफ Preparation में हम लोग मैथमेटिक्स को पढ़ेंगे और उसका पूरा सिलेबस खत्म करने की कोशिश करेंगे। हम लोग साइंस को पढ़ेंगे और उसका पूरा सिलेबस खत्म करने की कोशिश करेंगे। और हम लोग लैंग्वेजेस के कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स जिसमें कुछ राइटिंग स्किल्स और कुछ ग्रामर के टॉपिक्स आ सकते हैं उनको पढ़ेंगे और उनको ओमिट करेंगे। बस यही 3 चीजें हम लोग इन 7 महीने में करने वाले हैं। अदर देन दिस आपको कुछ करना नहीं है। हाँ, मैं मान सकता हूं आपके जब हाफ ईयरली एग्जाम से फिर यूनिट टेस्ट आएंगे तब आप बाकी के सब्जेक्ट्स की थोड़ी बहुत पढ़ाई कर सकते हो, बट सिंसियरली जो आपको सेल्फ स्टडी करना है वो मैथमेटिक्स, साइंस और लैंग्वेजेस के कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स। मैं बताऊंगा आपको कौन से टॉपिक को प्रिपेयर करना अलग, अ, अलग वीडियो में, बट आपको यही 3 चीज़ों को प्रिपेयर करना है और यही 3 चीज़ों को परफेक्टली प्रिपेयर करना है, एकदम परफेक्टली।
यही तीन चीजें हैं जो आपके ओवरऑल स्कोर में ज्यादा इंपैक्ट लाते हैं। अगली अगर मैं बात करूं दिसंबर 2024 से लेके फरवरी 2025 तक, जो कि तीन महीने का समय है, थ्री मंथ्स का समय है, जिसमें हम लोग लास्ट मोमेंट Preparation करेंगे। इसमें हम लोग जितने भी बचे हुए सब्जेक्ट है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस हो गया, ठीक है, उसके बाद ज्योग्राफी हो गया, ठीक है, और उसके बाद जितने भी लैंग्वेजेस के जो भी टॉपिक्स हम लोग पढ़ने वाले थे वो सारे टॉपिक्स यहीं पे हम लोग इसी लास्ट महीने की तीन, मतलब इसी लास्ट के तीन महीने में हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि इन चीज़ों को पढ़ने के लिए ये तीन महीने काफ़ी है। अदर देन दिस हम लोग साथ साथ रिवीजन भी करेंगे, लास्ट मोमेंट रिवीजन, और अदर देन दिस हम लोग यहाँ पे कुछ सैम्पल पेपर्स भी सॉल्व करेंगे, ताकि जो हमने पढ़ा है वो कितने अच्छे से पढ़ा है और कितने अच्छे से नहीं पढ़ा है ये जानने के लिए तो हमें सैम्पल पेपर सॉल्व करने चाहिए, तो वो भी हम लोग लास्ट के तीन महीने में ही करने वाले हैं। So this will be your preparation timeline. पहले सात महीने के लिए ये तीन सब्जेक्ट पे फोकस करेंगे, कैसे करेंगे अलग वीडियो में बताऊंगा, और उसके बाद वाले तीन महीने में ऐसा कुछ हमको करना है, ऐसा कुछ पढ़ाई हमको करना है, ये भी कैसे करना है वही अलग वाला वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। उसके बाद हम लोग आते हैं नेक्स्ट फैक्टर के, विच इज बुक्स. अब इस Preparation में पूरा जो timeline हमने बताया, इसमें कौन से BOOKS को हमें यूज करना है और क्यों हमें यूज करना है। अभी मैंने आपको दो स्टेजेस ऑफ Preparation बताया। सबसे पहले जो स्टेज वन का है, जो कि सात महीने का रहने वाला है, जिसमें मैंने आपको बताया to be specific maths, science और लैंग्वेजेस के कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स को प्रिपेयर करने वाले हो। उस सात महीने के स्टेज वन में हमें सबसे पहले जो है वो टेक्स्ट बुक की ज़रूरत होगी, ठीक है। उसके बाद एक होगा सोल्यूशन बुक की, जिसको आप लोग गाइड भी कहते हो, ठीक है। एक सोल्यूशन बुक की भी ज़रूरत होगी साइंस और मैथ्स की, जिसको आप लोग ब्रैकेट में मैं लिख सकता हूँ, आप गाइड भी कहते हो, ठीक है। पब्लिकेशन, जो पब्लिकेशन आपको अच्छा लगे वो पब्लिकेशन आपको उठाना है, बट एक टेक्स्ट बुक आपका मेन तो मैंडेटरी रहना ही चाहिए, उसके साथ साथ सोल्यूशन बुक भी आपको रहना चाहिए। क्यों रहना चाहिए अभी मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। सबसे पहले अगर टेक्स्ट बुक की बात करूँ, जो भी टॉपिक्स आप पढ़ने वाले हो सबसे पहले आपको टेक्स्ट बुक से ही गो थ्रू करना है, whether it is science one, science two, maths one, maths two. Science one, science two में हर एक टॉपिक आपको टेक्स्ट बुक से ही पढ़ना है, उससे ही समझना है, उसके बाद ही आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। On the other hand side maths one, maths two में जितने भी टॉपिक्स, जितने भी क्वेश्चंस उस टॉपिक के अंडर टेक्स्ट बुक में दिए, सारे उन क्वेश्चंस को सबसे पहले सॉल्व करेंगे, solved example, practice set, problem set, उसके बाद हम लोग बाहर वाले क्वेश्चंस पे फोकस करेंगे। इसलिए सबसे पहले टेक्स्ट बुक इज इंपॉर्टेंट। उसके बाद सोल्यूशन बुक क्यों जरूरत है, गाइड क्यों जरूरत है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। साइंस अगर आप कंसिडर करें तो साइंस में ऐसे कुछ टॉपिक्स हो सकते हैं जिसका एक्सप्लेनेशन आपको बुक में से समझ में नहीं आ रहा है, डिफिकल्ट लग रहा है, और वही एक्सप्लेनेशन सिंपल वर्ड्स में इस सोल्यूशन बुक में अगर दिया है तो इस सोल्यूशन बुक की आपको जरूरत पड़ सकती है। Is that clear for you? Solution book का यूज हमें आंसर्स को रटने के लिए नहीं करना है, उसमें जो आंसर्स दिए हैं वो सिंपल लैंग्वेज में अगर दिए हैं तो उसको पढ़ के समझ के खुद से आंसर्स फ्रेम करने के लिए यूज करना है, रटने के लिए नहीं। On the other hand side maths में साइंस, मतलब मैथ्स में सोल्यूशन बुक की क्यों जरूरत है, गाइड की क्यों जरूरत है?
मैथ्स में भी कुछ ऐसे क्वेश्चंस आएंगे जो आपके पसीने छुड़ा देंगे, कुछ डिफिकल्ट होंगे जो आपको नहीं आ रहे होंगे। उन बुक्स को रिफर, मतलब उन क्वेश्चंस को, उन क्वेश्चन के आंसर्स को रिफर करने के लिए आपको इस गाइड की या फिर सोल्यूशन बुक की जरूरत होगी। एंड अदर देन दैट, जब टेक्स्ट बुक के सारे क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे और कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन सॉल्व करने की इच्छा अगर आपको हो रही है या फिर अगर आपको करना है तो वो एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपको इसी सोल्यूशन बुक या फिर गाइड में जो है वो मिलने वाला है। Is it clear for you? उसके बाद अगर स्टेज टू की बात करें तो स्टेज टू जो लास्ट का तीन महीने का समय आपके पास बचने वाला है, स्टेज टू में जो लास्ट के थ्री मंथ्स आपके पास बचने वाले हैं, वहाँ पे कुछ अलग सेट ऑफ बुक्स की जरूरत होगी जो आपको अभी परचेस नहीं करना है, तभी मैं आपको बताऊंगा, बट अभी मैं बता के रखता हूँ कौन कौन से रहेंगे। सबसे पहला विल बी तो मोस्ट लाइकली नवनीत का मोस्ट लाइकली जो 21 है, मोस्ट लाइकली 21, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसकी ज़रूरत आपको होगी रिवीजन करने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए। उसके बाद सैम्पल पेपर्स की बहुत ज़्यादा सख्त ज़रूरत होगी। मुझे पता है स्टेट बोर्ड के बहुत कम बच्चे हैं जो सैम्पल पेपर्स को सॉल्व करते हैं, बट इस साल मैं मैक्सिमम बच्चों से सैम्पल पेपर सॉल्व कराने वाला हूँ, उनसे प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, क्योंकि मुझे मैक्सिमम स्टूडेंट्स को 90% से ज़्यादा स्कोर चाहिए ही चाहिए। इस फैक्टर की बात करें विच इज NOTES, यहाँ पे दो चीज़ें चल के आती है। सबसे पहली चीज़ इज NOTES को खुद से प्रिपेयर करना, खुद से बनाना, और दूसरी चीज़ इज रेडीमेड नोट्स से Preparation करना। कौन सा ऑप्शन आपके लिए सही रहने वाला है अभी मैं आपको बताता हूँ। Most of the class 10 के स्टूडेंट्स खुद से NOTES नहीं बनाते, वो सारा चीज रेडीमेड पाने के लिए सोच रहे होते हैं। NOTES भी रेडीमेड चाहिए, क्वेश्चंस भी रेडीमेड चाहिए, उनके सॉल्यूशंस भी रेडीमेड चाहिए, बट ये चीज गलत है और इसी चीज को मैं सुधारना चाहता हूँ। इसलिए what I would suggest you guys is कि अभी से आप आपके हैंड रिटन NOTES बनाना शुरू कर दो। मैं ये नहीं कहता वो सारे NOTES जो आप बना रहे हो, अपने हाथ से लिख रहे हो, वो बहुत ही बड़ी फॉर्मेट में रहने चाहिए, नहीं, आपको समझ में आए उस फॉर्मेट में अगर रहता है तो भी काफ़ी है, बट आपको हाथ, अपने हाथों से लिख के NOTES बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो कुछ भी आप डेली बेसिस पे पढ़ रहे हो वो चीज़ को जब आप लिख के निकालोगे वो ज़्यादा देर तक आपके दिमाग में रहने वाला है। इसलिए आपके खुद के हैंड रिटन NOTES अभी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको प्रिपेयर करना ज़रूरी है। आगे चल के अगर मैं बात करूँ तो जो सेकंड स्टेज ऑफ Preparation है, जो दिसंबर से फरवरी तक है, उस सेकंड स्टेज ऑफ Preparation में मैं खुद अपने हाथों से हैंड रिटन NOTES बना के आपको प्रोवाइड करूंगा रिवीजन करने के लिए। लास्ट मोमेंट में रिवीजन करने के लिए मैं खुद अपने हाथों से रिवीजन करने के लिए NOTES बना के प्रोवाइड करूंगा, बट अभी के समय पे आपको आपके खुद के हाथों से NOTES बनाना इंपॉर्टेंट है। जो कुछ भी आप चीज़ लिख रहे हो, जो कुछ भी आप चीज़ पढ़ रहे हो, सारे चीज़ों को लिख कर प्रैक्टिस करना बहुत ज़रूरी है और वही हम लोग NOTES के फॉर्मेट में करेंगे। लास्ट फैक्टर की बात करें विच इज रिविजन, तो पूरे Preparation का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट रहने वाला है ये revision. And what do I mean by this revision? ये रिविजन यानी वो नहीं कि पूरा सिलेबस खत्म करो फिर सारे चैप्टर्स को एक बार गो थ्रू करो, रिवाइज करो, ये नहीं होता है रिवीजन। अभी के टाइम पे what do I mean by revision is, for example अगर आप एक वीक में छह दिन सेल्फ स्टडी कर रहे हो जिसमें आपने दस टॉपिक्स को पढ़े हैं, तो अगले वीक के टॉपिक्स को पढ़ने से पहले इन दस टॉपिक को रिवाइज करना बहुत जरूरी है। और ये दस टॉपिक को रिवाइज आप सेवेंथ डे पे करोगे।
सेवेंथ डे पे इन 10 टॉपिक को रिवाइज करना इंपॉर्टेंट है। This is what I mean by revision. और ये रिवीजन कैसा रहना चाहिए? ये रिवीजन कुछ पार्ट आपका रीड करके रहना चाहिए, ठीक है, कुछ पार्ट आपको लिख कर रहना चाहिए, यानी कि राइट करना चाहिए। अब लिख कर कैसे करेंगे? आप शॉर्ट टेस्ट के फॉर्मेट में एक छोटा सा टेस्ट दे सकते हो 10-20 मार्क का, या फिर आप कुछ सेट ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो। एक चैप्टर है फॉर एग्जांपल, अगर पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स लेते हो class 10 के साइंस का, तो उस पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स में अदर देन टेक्स्ट बुक बाहर के जो क्वेश्चंस आपको कोई देता है 5-10 क्वेश्चंस, तो उसको आपको सॉल्व करना है। और जाहिर सी बात है वो क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप उस चैप्टर को पढ़ोगे फिर से एक बार, उसके बाद उन क्वेश्चंस को सॉल्व करोगे। तो ये चीज जो आपने की है अभी, that is what we mean by revision. तो मेरे लिए ये फॉर्मेट ऑफ रिवीजन आपका रहना जरूरी है, जिसके लिए मैं खुद आपको ये शॉर्ट टेस्ट या फिर सेट ऑफ क्वेश्चंस जो है वो प्रोवाइड करूंगा मैथमेटिक्स और साइंस के लिए भी और बाकी के सब्जेक्ट्स के लिए भी आगे चल के, ठीक है। That's all for today's video. Class 10 के Preparation का ROADMAP यहीं पे समाप्त होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। आया होगा तो अभी आपके दोस्तों के साथ शेयर करना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, एक लाइक जरूर करके जाना। हम लोग मिलेंगे न्यू वीडियो में।